हेलो बच्चों, VATS EDUCATION के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT ट्वेल्थ क्लास की जो दूसरी बुक है भारत के लोग और उसकी अर्थव्यवस्था, उसका पहला अध्याय है जनसंख्या का वितरण, घनत्व, वृद्धि और संगठन। ये उसका पहला पाठ है जिसके आज हम यहाँ शुरुआत करेंगे। इस अध्याय में हम बात करेंगे कि कैसे जनसंख्या, जो जनसंख्या होती है वो किसी भी देश की वहाँ के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक क्षेत्र के विकास में बहुत ही अधिक महत्व रखती है। क्योंकि किसी भी देश का विकास होता है वो नागरिकों के साथ ही होता है। एक अकेला देश जहाँ नागरिक ना हो वो विकास नहीं कर सकता। तो प्रत्येक देश के नागरिक अपने देश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण घटक होते हैं। जब 2001 की जनगणना हुई थी तो उसके अनुसार भारत की जनसंख्या 102.8 करोड़ मानी गई थी और जब 2011 की जनगणना हुई तो उसमें जो भारत की जनसंख्या थी वो 121 करोड़ तक पहुंच गई थी। भारत चीन के बाद विश्व में अपना दूसरा स्थान बनाए हुए है जनसंख्या के आधार पर। भारत की जो जनसंख्या है वो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की कुल जनसंख्या से भी बहुत अधिक है। कहने का मतलब है कि जब हम इन तीनों कॉन्टिनेंट की जनसंख्या को मिला लेते हैं, उत्तरी अमेरिका की, दक्षिणी अमेरिका की और ऑस्ट्रेलिया की, तो उन तीनों की जनसंख्या को मिलाने के बाद भी भारत की जो जनसंख्या है वो अधिक है। अक्सर यह माना जाता है या तर्क दिया जाता है कि इतनी बड़ी जनसंख्या निश्चित तौर पर इसके सीमित संसाधनों पर दबाव डालती है। कहने का अभिप्राय है कि जो संसाधन है हमारे पास वो उतने ही हैं, वो नहीं बढ़ रहे हैं, क्योंकि हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए संसाधनों का अत्यधिक प्रयोग करते जा रहे हैं। तो जो संसाधन है वो सीमित मात्रा में है, लेकिन जनसंख्या बहुत तेज गति से बढ़ रही है, तो उस जनसंख्या का इन संसाधनों पर दबाव बढ़ता जा रहा है, जिसके कारण देश में अनेक सामाजिक और आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। जनसंख्या के बाद हम बात करते हैं जनसंख्या आंकड़ों के स्रोत कि कहाँ से इन आंकड़ों को इकट्ठा किया जाता है और कब इनको इकट्ठा किया जाता है। हमारे देश में जनसंख्या के आंकड़ों को हर 10 साल के बाद होने वाली जनसंख्या की जनगणना में इकट्ठा किया जाता है। भारत की जो सबसे पहली जनगणना हुई थी वो 1872 में हुई थी, लेकिन वो संपूर्ण नहीं थी क्योंकि उसमें जो कुछ लोग थे जो इस जनसंख्या के आंकड़ों में जिनको इकट्ठा नहीं किया गया था। तो सबसे पहली जनगणना तो हमारी 1872 में हुई थी, लेकिन उसको संपूर्ण नहीं माना गया था। इसके बाद जो संपूर्ण जनगणना हुई थी वो हमारी 1881 में हुई थी। उस समय जो भी भारत की अंदर निवास करने वाले लोग हैं, उन सबको इस जनगणना में शामिल कर लिया गया था। तो जो सबसे पहले संपूर्ण जनगणना मानी गई है, वो अठारह सौ इक्यासी में मानी गई है। सबसे पहले हुई थी अठारह सौ बहत्तर में, लेकिन वो संपूर्ण नहीं थी। उसमें कुछ लोग छूट गए थे जो इस आंकड़े में सम्मिलित नहीं किए गए थे। लेकिन जो सबसे पहली संपूर्ण हुई थी वो अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। उसके बाद हम बात करते हैं जनसंख्या के वितरण पर। भारत में जो जनसंख्या का वितरण है वो काफ़ी असमान है। उसका रीज़न क्या है कि जो मैदानी क्षेत्र है, नदियों के द्वारा प्रवाहित, नदियों के द्वारा जो मिट्टी बहा कर लाई गई है, उनसे जो मैदान बने हैं, उन मैदानों के पास, क्योंकि जो मिट्टी होगी वो उपजाऊ होती है और उपजाऊ मिट्टी है तो वहाँ पर कृषि भी अच्छे से होती है, साथ में नदियों का पानी वहाँ पर बह रहा है, तो जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है वो ऐसे स्थान पर निवास करती है, समतल एरिया है, सुविधाओं का भी अभाव नहीं है, तो मैदानी क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन निवास करती है। उसके अलावा जो दूसरे क्षेत्र हैं जैसे पहाड़ी एरिया है, हमारा जम्मू कश्मीर वाला एरिया है और नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है, उसमें जो पॉपुलेशन है वो कम निवास करती है। रीज़न क्या है? पहाड़ी एरिया है, जो परिवहन की सुविधाएँ हैं, बाजार का केंद्रीकरण होना है, ये सारी सुविधाएँ वहाँ पर कम मात्रा में पाई जाती हैं, तो वहाँ पर पॉपुलेशन कम निवास करती है। तो रीज़न यही है, जहाँ बेसिक नीड्स लोगों की पूरी होती है, लोग वहीं पर रहना पसंद करते हैं। देश में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का जनसंख्या में जो प्रतिशत का अंश है वो हमें बताता है कि जो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या वो सबसे ज़्यादा है और उत्तर प्रदेश के बाद जो स्थान आता है वो महाराष्ट्र का, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश का स्थान आता है, क्योंकि सबसे पहले नंबर पर उत्तर प्रदेश है, उसके बाद ये स्टेट हैं जो मैंने अभी बोली थी, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश हैं, जिनमें जनसंख्या यूपी के बाद अधिक मात्रा में निवास करती है। जो टोटल पॉपुलेशन है भारत की, उसका 76% एरिया जो है, जो पॉपुलेशन है वो हमारी तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान, कर्नाटक, गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में टोटल 76% पॉपुलेशन निवास करती है। वहीं दूसरी ओर जम्मू कश्मीर है, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड ऐसे एरिए हैं कि इन राज्यों की जो जनसंख्या का आकार है वो जो वहाँ पर भौगोलिक क्षेत्र है उसके कंपैरिजन में काफ़ी छोटा है। कहने का मतलब है कि वहाँ पर जो ज़मीनी एरिया है, भौगोलिक क्षेत्र है वो काफ़ी है, लेकिन वहाँ निवास करने वाले लोगों की जो संख्या है वो काफ़ी कम है।
उसके बाद हम बात करते हैं कि जो जनसंख्या का वितरण है, वितरण का मतलब जो लोगों का फैलाव है, बसाव है, उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, क्या रीज़न रहे हैं जिनकी वजह से लोग कहीं पर ज़्यादा निवास करते हैं और कहीं कम निवास करते हैं। तो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले दो मेन कारक माने गए हैं, भौतिक कारक और आर्थिक कारक। भौतिक कारक में जल, जलवायु, भूमि की आकृति और मिट्टी, ये सारे कारक आते हैं। जल होता है जहाँ जल उचित मात्रा में उपलब्ध होता है, पीने लायक पानी मिल जाता है, वहाँ अधिक पॉपुलेशन निवास करती है। जो जलवायु होती है, जहाँ ना ज़्यादा गर्म जलवायु हो और ना ज़्यादा ठंडी जलवायु हो, वहाँ पर जो बीच की जलवायु होती है वहाँ पर पॉपुलेशन अधिक निवास करती है। उसके बाद जो भूमि की आकृति है, मतलब जो पठारी या पर्वतीय एरिया या पहाड़ी एरिया ना होकर जो समतल मैदान होते हैं वहाँ पर अधिक पॉपुलेशन निवास करती है। उसके बाद है मृदा। मृदा जहाँ की मिट्टी उपजाऊ होगी, कृषि के लिए, लोगों के लिए सुविधाएं उपलब्ध होंगी, वहाँ अधिक पॉपुलेशन निवास करती है। उसके बाद जो दूसरा कारक है वो है आर्थिक कारक। आर्थिक कारक में सबसे पहले नंबर पर आता है औद्योगिकरण, जहाँ उद्योग धंधे उचित मात्रा में उपलब्ध होते हैं कि लोगों को वहाँ पर रहते हुए रोजगार उपलब्ध हो जाए, उनका रोजगार मिलने के कारण उनकी रोजी रोटी चलती है। तो औद्योगिकरण का होना, नगरीकरण, नगरीकरण और शहरीकरण दोनों का मेन कारण क्या है, क्योंकि नगरों में जो सुविधाएं होती हैं, शिक्षा की सुविधा है, स्वास्थ्य की सुविधाएं हैं, ये अधिक मात्रा में उपलब्ध होते हैं। वहीं गांव में क्या होती हैं, शिक्षा का भी अभाव होता है, लोगों के अंदर जो रूढ़िवादिता की भावना होती है वो ज़्यादा मात्रा में होती है। लेकिन शहरों में लोगों में ये रूढ़िवादिता धारणा नहीं होती है इतनी। तो नगरीकरण और शहरीकरण है। और तीसरा है हमारा खनिज, जहाँ पर अधिक मात्रा में खनिज पाए जाते हैं, खनिजों का खनन किया जाता है तो लोगों को रोजगार मिल जाता है, रोजगार मिलता है जिसके कारण उनकी दिनचर्या चलती रहती है। तो यही कारण है जो जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करते हैं। हमारे दो मेन कारण हैं, भौतिक कारक और आर्थिक कारक। उसके बाद हम बात करते हैं जनसंख्या के घनत्व पर। घनत्व क्या होता है, चलिए समझते हैं जनसंख्या के घनत्व से क्या अभिप्राय है। जनसंख्या के घनत्व से हमारा अभिप्राय है कि एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में जो व्यक्तियों की संख्या है, एक स्क्वायर एक किलोमीटर एक वर्ग बना लिया जाएगा जिसमें एक किलोमीटर का चारों तरफ से वो एक एक किलोमीटर का एरिया होता है और उस एक किलोमीटर के वर्ग वाले क्षेत्र के एरिया में कितनी पॉपुलेशन निवास करती है उसको जनसंख्या का घनत्व कहते हैं। भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो 2001 की जनगणना के अनुसार 313 व्यक्ति था, लेकिन 2011 में जो जनगणना हुई उसमें एक किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के एरिया में तीन सौ बयासी लोग निवास करते हैं।
भारत का जो सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है, जहाँ पर 1102 लोग निवास करते हैं, वहीं भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश है कि एक वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के एरिया में टोटल 17 आदमी ही निवास करते हैं। 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार भारत में सबसे अधिक जनसंख्या उत्तर प्रदेश में मानी गई है। ये हमने पीछे भी अभी पढ़ा था कि सबसे पहले नंबर पर जो नाम आया था वो उत्तर प्रदेश का है, उसके बाद महाराष्ट्र और दूसरी स्टेट्स हैं जिनमें पॉपुलेशन अधिक मात्रा में निवास करती है। और जो यूपी की जो पॉपुलेशन बताई गई है वो लगभग 20 करोड़ के आसपास बताई गई है। उसके बाद हम बात करते हैं जनसंख्या की वृद्धि पर कि जो जनसंख्या की वृद्धि हुई है उसको कैसे देखा जाता है, कैसे मापा जाता है। जनसंख्या वृद्धि का आशय है कि दो समय बिंदुओं की कोई भी दो टाइम पीरियड ले लिए हमने, किसी एक डेट से दूसरी डेट तक का या किसी एक सन से दूसरे सन तक का, उन दो समय बिंदुओं के बीच में किसी क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या में जो बदलाव आता है उसे जनसंख्या वृद्धि माना जाता है। पिछले सौ सालों में भारत में जनसंख्या की जो वृद्धि हुई है वो वार्षिक जन्म दर, मृत्यु दर तथा प्रवास दर के कारण हुई है। उसके बाद हम बात करते हैं जनसंख्या वृद्धि के घटक कि कौन-कौन से घटक हैं जो जनसंख्या की वृद्धि को प्रभावित करते हैं। पहला घटक है प्राकृतिक, कि जिसमें हमारी जन्म दर और मृत्यु दर आती है, और दूसरा होता है अभिप्रेरित, जो प्रवास के कारण होती है कि कुछ ऐसे एरिए जहाँ पर जो सुविधाएँ हैं वो अधिक मात्रा में उपलब्ध होने के कारण लोगों को अपनी तरफ अपने एरिया में आने के लिए आकर्षित करते हैं, जिसकी वजह से लोग अपने जन्म स्थान को छोड़कर और जहाँ जो स्थान उनको अच्छा लगता है उस स्थान में वो प्रवास करके या माइग्रेट करके चले जाते हैं। भारत की जो जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर है वो 2.4 प्रतिशत आंकी गई है, जो हमारी जनगणना का जो आंकड़ा हमारे सामने प्रस्तुत करता है कि जो हर वर्ष जो वृद्धि हो रही है वो 2.4 प्रतिशत जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। ये हमारा आधा चैप्टर हुआ है। इसी वीडियो में यदि मैं पूरा चैप्टर का कंप्लीट करने की ट्राई करूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो सेकंड पार्ट जो होगा उसमें चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं नेक्स्ट जो भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। आपको अपने दोस्तों के साथ अपने इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनके पास भी यदि आपके लिए यूज़फुल है तो उनके लिए भी यूज़फुल हो सकती है। अच्छी लगे तो आप लाइक कीजिए और यदि कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में उसको लिख दीजिए, आपका डाउट वहाँ सोल्व कर दिया जाएगा। Thanks for watching video.